भाजपा में छोटी बात हो या बड़ी बात हो, एक पैर पटना एक पैर दिल्ली। भाजपा नेताओं को लगता है कि इसी रास्ते पर चलने के लिए मजबूर कर दिया गया था। कोई नेता सुबह में दिल्ली तो शाम में पटना, शाम में पटना तो रात में दिल्ली, यही सिलसिला चल रहा था। लेकिन लगा आला कमान को कि ऐसे काम चलेगा कैसे। तो आज अंदर की बात में हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि आला कमान ने फार्मूला क्या निकाला और जो फार्मूला निकाला उससे भाजपा के किस नेता का कद घटा, किस नेता का कद बढ़ा और कैसे कैसे अब जल्दी जल्दी फैसले भाजपा के अंदर लिए जाने लगे। तो आइए बात शुरू करते हैं कि दिक्कत क्या क्या थी। छोटी सी छोटी बात, छोटी सी छोटा फैसला लेने के लिए भाजपा के नेताओं में समझिए कि एक तरह से ऊहापोह की स्थिति हो जाती थी। कौन करेगा फैसला, कैसे होगा फैसला, पटना में फैसला होगा कि दिल्ली में होगा, किसकी चलेगी, किसकी बात ज़्यादा मानी जाएगी। इसी ऊहापोह में बहुत सारे डिसीजन भाजपा में पेंडिंग पड़ गए थे। कमेटी बनानी है, संगठन का विस्तार करना है, टिकटों का फैसला करना है, गठबंधन की बात करनी है, पॉलिसी मैटर पर बात करनी है, हो ही नहीं पा रही थी। 20-20, 25-25 लोग की कोर कमेटी बैठती थी, चुनाव प्रबंधन समिति, फला समिति, फला समिति, करते करते दिन की बर्बादी होती थी। अंततः फैसला जाके दिल्ली में होता था, फिर दिल्ली से कन्वे पटना होता था, फिर लोगों को बताया जाता था कि ये ये चीज़ तय हो गई है। लेकिन चूंकि चुनावी साल है, चुनाव होने वाला है बिहार में 25 में उपचुनाव भी है, तो इन तमाम चीज़ों को देखते हुए एक व्यवस्था बनाई गई है। एक तीन लोगों की एक कमेटी बनाई गई है बिहार में, तीन बड़े नेताओं की, जो सारे पॉलिसी मैटर पर अपना फैसला दिल्ली को बताएंगे और दिल्ली उस पर अंतिम मुहर लगाएगी। ऐसा नहीं होगा कि कोई चीज़ तय करने के लिए 10 लोग 15 लोगों की एक बैठक होगी, उससे बात निकलेगी, फिर स्क्रीनिंग होगी, फिर वो बात दिल्ली जाएगी। इन तमाम प्रक्रियाओं को ख़त्म किया गया है। तीन बड़े नेताओं की एक कमेटी पटना में बनाई गई है जो सारे बड़े फैसले पार्टी के लिए करेगी। तो आप जानने के लिए उत्सुक होंगे कि आखिर तीन ये बड़े नाम कौन हैं, आखिर किस पर भरोसा जताया आलाकमान ने उन तीन लोगों पर जो भाजपा के सारे बड़े फैसले पटना के परिप्रेक्ष्य में करेंगे। तो पहला नाम है samrat choudhary. जी हाँ, जो तीन लोगों की जो कमेटी है उसमें पहला नाम samrat choudhary का है। उस कमेटी में samrat choudhary एक अच्छे रुतबे के साथ हैं।
दूसरा नाम दिलीप जायसवाल जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनको भी इस कमेटी में जगह दी गई है। और जो तीसरा नाम है वो है भीखू भाई दलसानिया का, जो यहाँ पर संगठन के हेड हैं। यानी तीन लोगों की ये कमेटी, samrat choudhary, dilip jaiswal और भीखू भाई दलसानिया, सारे बड़े फैसले यही कमेटी करेगी और इसी कमेटी के सिफारिश पर बड़े-बड़े फैसलों पर दिल्ली का आलाकमान मुहर लगाएगा। अब भागा-भागी का दौर खत्म होगा। 20-20, 25-25 लोगों की जो बैठकें होती थी, उम्मीदवारों के नाम को तय करना है, कमेटी बनानी है, बोर्ड निकाय के लिए नाम देना है, कुछ भी काम गठबंधन को लेकर कोई डिसीजन लेना है, कोई पॉलिसी मैटर पर बात करनी है, जो बड़ी-बड़ी बैठकें होती थी उन तमाम बैठकों को ख़त्म किया गया है। चर्चा जरूर होगी, लोगों से बात करेंगे ये तीन लोग जरूर, लेकिन आधिकारिक तौर पर नहीं। आधिकारिक तौर पर यही तीन लोगों की कमेटी सिफारिश करेगी दिल्ली, और दिल्ली से मुहर लगकर सामने आ जाएगा नतीजा कि इस सिफारिश को मान लिया गया है। कहा यही गया है, जो सोर्स बताते हैं कि ये तीन कमेटी की सिफारिश ही अंतिम होगी। एक औपचारिकता है दिल्ली से बात करना, वो औपचारिकता ही दिल्ली पूरा करेगी। मतलब कि एक बार फिर एक samrat choudhary का कद आपको बढ़ता हुआ दिखेगा। लोगों ने कहा कि samrat choudhary चूक गए हैं, भाजपा में उनका जो ग्राफ जो है घटा है, कद घटा है, लेकिन जो तीन आदमी की कमेटी बनी है उसमें samrat choudhary को रखकर भाजपा आलाकमान ने एक बार फिर samrat choudhary पर भरोसा जताया है। दिलीप जायसवाल तो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं ही और भीखू भाई दलसानिया। तो एक अच्छी ट्यूनिंग और बॉन्डिंग भी है इन तीन लोगों के बीच में, पहले से भी बॉन्डिंग थी और कमेटी बनने के बाद बहुत सारे भाजपा के फैसले, ताबड़तोड़ फैसले हो रहे हैं, डिसीजन हो रहे हैं, पार्टी एक्टिव हुई है और 25 की जो बड़ी जंग लड़नी है इसके लिए भाजपा खुद अपने आप को तैयार कर रही है। देखिए, अभी ढेर सारे मुद्दों पर इस कमेटी को फैसला लेना है, चाहे वो मंत्रिमंडल का विस्तार हो, बोर्ड निकाय में लोगों के नाम देने हैं, इसके अलावा चुनाव को लेकर जो तैयारियां होनी है, क्या उसमें कुछ स्ट्रेटजी बाय चेंज होना है, गठबंधन को लेकर बात करनी है, किसको कितनी सीटें देनी है, ये तमाम ऐसे इशू हैं जिस पर इन तीनों कमेटियों को अपनी अंतिम राय देनी है। और इस अंतिम राय देने के पहले जरूर ये नेता अपने अपने लोगों से बात करेंगे, पार्टी में बात करेंगे, लेकिन अंतिम फैसला जो हमने पहले भी कहा, यही तीन लोगों की कमेटी, इन्हीं की दस्तखत होगा, वही दिल्ली जाएगी और वही फैसला होना है। तो अभी सबकी नज़र दो चीज़ों पर है, मंत्रिमंडल विस्तार में नाम किसका किसका जाएगा और दूसरी नज़र है कि बोर्ड और निकाय में किसको किसको एडजस्ट करना है, वो नामों को अंतिम रूप यही तीन लोगों की कमेटी ही करेगी।
तो स्वाभाविक है गहमा गहमी इन तीनों के जगह बढ़ा हुआ है। इनके निवास स्थान पर आप जाएंगे, गजब की गहमा गहमी है और उस गहमा गहमी के बीच बहुत लोगों को लगता है कि उसकी किस्मत इसी तीन दरवाजे से चमक सकती है। अब देखिए ये कमेटी अब कैसा काम करती है, क्योंकि आला कमान ने एक भरोसा इस कमेटी पर जताया है और अभी तक ये कमेटी अच्छा काम कर रही है। आगे तो जैसी परिस्थितियां चुनौती आएगी वो तय करेगा कि कैसा काम होगा, लेकिन फिलहाल एक अच्छी पहल भाजपा को लेकर हुई है, संगठन को मजबूत बनाने को लेकर हुई है और सबसे बड़ी बात, फैसले जल्दी जल्दी करने के लिए एक कमेटी की ज़रूरत थी, जिसको आला कमान ने भी महसूस किया और इस कमेटी को अंतिम रूप दिया गया है। तीनों बड़े नाम हैं, सुलझे हुए नेता हैं और लगता है कि ये कमेटी ही अब भाजपा को उस रास्ते पर ले जाएगी जहां पर सपना एक बार फिर से सरकार बनाने का है, एनडीए की सरकार बनाने का है। तो कमेटी पर नज़र रखिए, उसके फैसले पर नज़र रखिए और इस पर भी नज़र रखिए क्या ये फैसला सही था या गलत था। आप देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत शुक्रिया, आपका बहुत धन्यवाद।